Hello friends, welcome back to our channel the villagers food vlogger. तो कैसे हो आप सभी? तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे ढाबे वाले स्टाइल में आलू मटर की फ़ेमस डिश, जिसकी रेसिपी को ट्राई करके आप भी बोलोगे, वाह, क्या बात है। दोस्तों, आलू मटर की इस सीक्रेट रेसिपी को जानने के लिए वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिए। और इसमें मैं बताऊंगी एक सीक्रेट जो इस डिश को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाएगा। तो वीडियो को पूरा देखना और कमेंट करना कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। तो अब करते हैं शुरुआत इस सीक्रेट रेसिपी को बनाने की। तो सबसे पहले हम लेंगे दो टमाटर, दो प्याज, दो आलू और पाँच से छः कलियाँ लहसुन की, और इन सभी को करेंगे हम अच्छे से पील आउट। टमाटर, प्याज, आलू और लहसुन की कलियों के करेंगे हम छोटे-छोटे टुकड़े। और साथ ही मटर, और जो मैं सीक्रेट की बात कर रही थी, जी हाँ सीक्रेट, वो थे हमारे स्वीट कॉर्न। तो फ्रेंड्स, हमारी सारी सब्जियाँ, टमाटर, आलू, प्याज सब कुछ कट के रेडी हो चुका है। मटर और स्वीट कॉर्न को एक बाउल में निकाल करके उसे अच्छे से थोड़ी देर के लिए भिगो लेंगे। तो चलिए अब चलते हैं मसालों की तरफ। ये है हमारी छोटी सी मसालदानी। सभी मसालों को एक बाउल में डालकर हम इसका पेस्ट बनाएँगे। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच हल्दी के, नमक स्वाद अनुसार, जीरा, धनिया, लाल मिर्च पाउडर, देगी मिर्च पाउडर और हींग। साथ में हम इसमें ऐड ऑन करेंगे गार्लिक पेस्ट और जिंजर पेस्ट। थोड़ा सा पानी डाल के इस पेस्ट को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये रहा हमारे मसालों और सब्जियों का सिनेमैटिक शॉट।
कढ़ाई में हम डालेंगे ऑलिव ऑयल। ऑयल के गर्म होने पर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा साबुत धनिया और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देंगे और इसके बाद डालेंगे हम इसमें प्याज। प्याज को भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के लिए रख देंगे। अब प्याज और धनिया हो चुका है गोल्डन ब्राउन। अब हम फ्राई करने के लिए डालेंगे इसमें दो कटे हुए आलू। आलू के फ्राई होने के बाद हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर और कटी हुई हरी मिर्चें और इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे ताकि ये अच्छे से आलू के साथ मिक्स हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे मटर और हमारे स्वीट कॉर्न और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए। दोस्तों, ये मटर और आलू की सब्ज़ी में अगर हम स्वीट कॉर्न मिक्स कर देते हैं तो ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बन जाती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये तीनों चीज़ें अब अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं और अब हम इसमें डालेंगे मसाले जिसका हमने बनाया था पेस्ट और मसालों को इसमें अच्छे से मर्ज कर देना है। दोस्तों, आलू मटर और स्वीट कॉर्न की इस डिश को स्पेशल अट्रैक्शन देने के लिए हम इसमें डालेंगे लाल देगी मिर्च पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम डालेंगे इसमें पानी और ढक्कन लगाकर थोड़ी देर के लिए बॉयल होने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट रेडी है हमारी आलू मटर और स्वीट कॉर्न की ये स्वीट सी डिश। आप इस रेसिपी को ज़रूर एक बार घर पर ट्राई करना। तो लो जी, रेडी है हमारी आलू मटर और स्वीट कॉर्न की स्पेशल डिश, जिसे खाकर आप भी मेरे पतिदेव की तरह बोलोगे, वाह क्या बात है। तो दोस्तों, आलू मटर को बनाने की ये थी हमारी सीक्रेट रेसिपी। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।